उम्मीद है आप इतना काम तो करी पाएंगे मिस हायाद वैसे मुझे मिस हायाद की बाद बिलकुल सही लग रही है हाँ मुझे भी हम बहुत बड़ी इंवेस्टमेंट करना जा रहा हैं गिसे पिटे डिजाइन से शुरबात नहीं कर सकते अगले बार आप कुछ नहीं और यूनीक आइडियास के साथ आईएगा तो मीटिंग खत्म करते हैं देखो शेंक, मुरा ड्रैगन की तरह है हमेशा आगूगलते रहता है उसने कहा है वो डून की रहेगा, किसने प्रेस में फोटोज लिकिये हैं अरे इतना टेंशन मतलो, तुम्हारा दिमाग हराब है सत सामने आया तो फस जाएगे वो जर्नलिस मुब बंद रखेगा ना, जरूरत पड़े तो और पैसे ठूसो उसके मुँ में डालिंग, वो सब मुझ पर छोड़ दो और रिलाक्स करो, वो किसी को कुछ नहीं कहेगा, मैं हूना मैं तभी रिलाक्स हो सकती हूँ, जब मुराद और मेरी शादी हो जाए, बस वो तो हो जाएगी क्यो ना हम कहीं घूमने चलें मैं भी यही सोच रही थी किसका कॉल है, एक मिनित उका। हलो, बोलो कौन है हलो, क्या मैं दिदम से बात कर सकती हूँ जोर से, जोर से बोली, सुनाई नहीं दे रहा दिदम से बात करना चाहती हूँ, अजीमे बोर रही हूँ लगता है अपने रॉग नंबर डाइल किया है, अरे नहीं है अजी में बोर रही हूं आजी में कौई वुड़िया है अरे में अपने चंदा मागने के दिधा क्या उफ कहां कहा से चली आटें वेटा मैं एगली मुराद की दादी जान क्या कैसी है कैसी आप इंप सब्सक्रमें पैचाना है नहीं बताए मुझे समझ नहीं आ रहा असले तो मैं केरम को मेरा कजन बनाने की क्या ज़र। थी समझने जैसा क्या है अगर असले जैसी दोस्त हो तो तुम दोनों समझने के कोशिच क्यों नहीं करें मैंने ज़ान solution स्केफ़ नहीं किया है कुछ लेकिन आज जो कुछ भी हुआ ना उसके बाद मैं केरम को नहीं मिल सकती हूँ लजीज खाना हाजिर है चलो चलो जल्दी सब अपनी प्लेट से आगे करो ओ, क्या दिख रहा है हाँ, तुम सब घर का खाना मिस करती होगी न तो सोच आज कुछ बढ़िया बनाती हूँ आप बहुत ही अच्छी है मिन्हांटी इस लजीज खाने के लिए शुक्रिया अरे कोई बात नहीं, मजे से खाओ सब लोग तुम्हारे लिए कुछ लड़कों के लिस्ट फाइनल की है तो उन लड़कों से कब मिलना शुरू कर सकते हैं, बताओ मुझे लाइफ में अल्रेडी बहुत प्रॉब्लम्स है, आप उसे और मत बढ़ाइए आज ओफिस में सब के सामने मेरी इंसाल्ट हुई है, पता है वहाँ की प्रॉब्लम्स तो बढ़ती ही जा रही है और आपको इस बीच मेरे लिए लड़का रूमना है I'm sorry पर इस वक्त मेरे दमाग में शादी तो बिल्कुल भी नहीं है तो ठीक है, अगर हमने तुम्हारे प्रॉब्लम्स सॉल्ब कर दिये तो तुम लड़के देखने को राजी हो जाओगी सुप्राइज, सुप्राइज, बिल्कुल सही वक्त पे आई हूँ, क्या व्यू है हमेशा सूत में दिखाए तुमें, तुमें ऐसे देखने को मौका तो कभी नहीं मिलता मुझे काभी हट लग रहे हो मुझे वैसे रहना पसंद है तुम यहां क्या कर रहे हो, मेरी याद आ रही थी पता नहीं भाई, क्या हुआ है मुझे पर मैं काम में बिजी रहना चाहता हूँ हमने सोचा कि जब वो डिजाइनर्स के पास कोई खास अच्छे आइडियाज नहीं है तो हमें ही कुछ करना होगा और हमने सोचा क्यों ना आपके घर को यह आफिस बना लिया जाए तुम हारी बातों ने तो मुझे सच में रुला दिया देखो यह पूल भी मेरे आंसों से पूरी तरह भर गया है अब तो अगर मैं मर भी जाओ तो मुझे कोई गम नहीं होगा दुरू अरे बाद में मरना भी बहुत सारे काम बाकी हैं हम इस प्रोजेक्ट में साथ काम करेंगे तो बाद में तुम कोई डिजाइन्स रेजेक्ट नहीं करोगे और मैं तुम्हारे डिसेशन से बोर नहीं होगा मुझे मन्जूर है चलो काम शुरू करते हैं आज इस घर में सारे जीनियस मिलकर काम करने वाले हैं आइडियास का तूफान आने वाला है तुम्हें ठंड लग रही हो तो मैं अगले लगालों आफ़र अच्छा है मैं इस बार में सोचूंगा फिल्हाल तुम दोनों अंदर जाओं मैं थोड़ी दियर में आता हूँ घर तो बहुत बढ़िया होना ही चाहिए लेकिन कमफर्टेबल होना बहुत जरूरी है फादिक मेरी दोस्त मेरी बहन तुम बताओ एक अच्छे घर में वो सबसे जरूरी चीज क्या होती है बताओ तुम मुझे लेस सबसे जरूरी चीज होती है लेस एक लेस के मिना घर कभी घर नहीं हो सकता आप अपने उंगलियों से स्पाइडर वुमन की तरह लेस उगाएंगी है न फादिक आंटी हाँ क्यों नहीं ग्रेट आइडिया लेस का बिजनिस शुरू करते हैं हर घर के लेस हम आपकी घरों की दीवारे पूरी तरह लेस से सजा देंगे ये क्या बक्वास है मजाग उड़ा रही हो नया ट्रेंड पुराना हुआ है और पुरानी चीज़े नहीं कार्पेट भी ना खरीट पाए परड़े लानी के लिए कहेंगे तो बेर्शिट उठाके ले आएंगी उन्हें तो कुछ भी पता नहीं है कि घर कैसे रखते हैं आखिर कोई एक्सपेरियंस भी नहीं है ना अगर इन लोगों ने सुबील का आलिशान घर देखा तो यह पागल हो जाएगा पागल है क्यों फादिक तुम्हें सुबील का घर याद है ना बिल्कुल याद है डिडी वो किचन में फलो के बड़े बड़े पेंटिंग्स गोल्ड फॉइल में सजा हुआ लिविंग रूम और बड़ी बड़ी शादी के ड्रेस में लगी फोटोस कितनी पहतरीन सजावट की बता नहीं सब्सक्राइब फादी हम सुबील को कॉल करते हैं वो हमें ज़रूर अच्छी आइडियास देगी सच में उसका ऐसे कामों में बहुत नजुर्बा है क्या बात है प्रॉब्लम सॉल्फ हो गई हम ना सुबील को सार्थे में एक अच्छी सी जॉब दिलवा देंगे इनफेक्ट कली सुबल मेरे साथ आकर कॉंसेप समझाए तो कैसा रहेगा अजीने आंटी आपको अंदाजा भी नहीं है आप से मिलकर मैं कित्ती खुश हूँ लगता है मैं खुशी कि मारे पागल हो जाओंगी बैठो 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 बिटा तुम मुझे आंटी क्यों कह रही हो अब मैं आंटी तो नहीं रहूंगी तुम्हारी क्या पता जल्द ही तुम मुझे दादी जान कहने लगो मुझे यकीन ही नहीं हो रहा मुराग मेरे लिए मेरी जान से बढ़कर है मैं उसके करीबी लोगों को जानना चाहती हूँ दरसल इसलिए मैंने तुम्हें आज घर पर मिलने को बुलाया शुक्रिया, दादी मैं अपने मॉम डैट की एकलोती बेटी हूँ और हम बहुत खांदानी लोग है और उपर वाले का शुकर है, काफी अमीर भी हो वैसे दादी जान, मैं बचपन से ही दुलहन बनना चाहती थी आप समझ रहे हैं न मेरी बात, आपको मेरी बातों पर भरोसा करना होगा क्या आपको लगता है मैं ऐसे वैसे खांदान में शादी करूँगी मुझे बहुत शर्मिंदी की महसूस होई थी आजकर का जमाना ऐसा ही है बेटा बिल्कुल हमारे समय में ऐसा नामुम्किन थी वही तो सच का आपने मुराद के साथ तुम्हारा कैसा रिष्टा है ये भी मुझे पता नहीं है न बेटा हाँ वैसे मुराद के साथ मेरी बहुत अच्छी दोस्ती थी दादी लेकिन फिर कुछ गलत फहमिया पैदा हो गई थी और हमारा रिष्टा तूट गया लेकिन फिर भी मैं आज मुराद से प्यार करती हूँ अब बेटा कुद को संभालो हर मुसिबत का हल होता है दिदैम हां आसु पोचो अपने अब जाओ और हम दोनों के लिए बढ़ी हसी चाय बनाओ और कुछ हलका फुलका स्नाक्स भी बनाना हम दोनों के लिए बना लोगी न हाँ बलकुल रादी यह देखो यह वाला तुम्हे पसंदाएगा अगर तुम लोगों ने मेरे घर को आफिस बढ़ाए अगर तुम लोगों ने मेरे घर को आफिस बढ़ाए